नमस्कार दोस्तों, पंडित दीनदयाल उपाध्याय Sekhawati University ने मुख्य परीक्षा 2023 के लिए स्नातक पाठ प्रथम के लिए है विभिन्न विषयों के प्रश्न पत्रों का जो Paper Pattern है वो जारी किया है। किस प्रकार आपका Paper Pattern आने वाला है, यूजी के जितने भी स्टूडेंट है, BA, BSc, BCom, उन सभी के लिए है कि आपका Main Exam 2023 होने वाली है, उनका जो Paper Pattern है किस प्रकार का आने वाला है, आपका जो पेपर आएगा एग्जाम में कितने नंबर का रहने वाला है और कितना आपको सोल्व करना है, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो जितने भी स्टूडेंट हैं यूजी के फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और फाइनल ईयर, सभी स्टूडेंट है ध्यान से इसको देख लें। आपका Paper Pattern है सेम आने वाला है। Sekhawati University ने है फर्स्ट ईयर का Paper Pattern है वो जारी किया है। तो जैसा कि फर्स्ट ईयर का Paper Pattern आने वाला है, सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर का भी सेम ही रहेगा। तो Sekhawati University से संबंधित जितने भी यूजी के स्टूडेंट हैं ध्यान से इस वीडियो को देख लें और वीडियो को दोस्तों तक शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आप देख सकते हैं कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय Sekhawati University ने है नोटिस जारी किया है, जिसमें लिखा है कि सत्र 2022-23 मुख्य परीक्षा 2023 के स्नातक पाठ प्रथम के विभिन्न विषयों के प्रश्न पत्रों का पैटर्न इस प्रकार रहेगा। समाजशास्त्र मतलब साइकोलॉजी, साइकोलॉजी का पेपर है, दो पेपर होंगे, फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर है, सौ सौ नंबर के होने वाले हैं। राजनीति विज्ञान पॉलिटिकल साइंस है, उसके भी दो पेपर होने वाले हैं। BA के अंदर है ये first year, second year, final year सभी स्टूडेंट है ध्यान से सुन ले। आपके जो पॉलिटिकल साइंस है उसमें भी दो पेपर होते हैं, फर्स्ट और सेकंड पेपर होने वाले हैं, तो उसमें भी सौ सौ नंबर के पेपर आने वाले हैं। लोक प्रशासन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, उनके भी फर्स्ट और सेकंड पेपर आएंगे और सौ सौ नंबर के होने वाले हैं। और हिस्ट्री है, इतिहास का जो पेपर है BA के अंदर है, तो आप देख सकते हैं कि सौ सौ नंबर के आएंगे, दो पेपर होने वाले हैं। अब है किस प्रकार है पेपर के अंदर क्वेश्चन आएंगे वो इसके अंदर है दिया गया है, तो आप ध्यान से इसको समझे। प्रथम प्रश्न अनिवार्य होगा, ये कुल 20 अंक का होगा। जितने भी ऊपर आपको विषय दिखाई दे रहे हैं, जिसमें साइकोलॉजी है, हिस्ट्री है, पॉलिटिकल साइंस है और जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, ये चार विषय दिए गए हैं। इसका Paper Pattern देख आप नीचे देख सकते हैं कि प्रथम प्रश्न प्रश्न अनिवार्य होगा, ये 20 अंक का होने वाला है। प्रत्येक खंड से दो प्रश्न लेते हुए कुल 10 अति अति लघुरात्मक प्रश्न दिए जाएंगे। प्रत्येक प्रश्न 2 अंक का होगा तथा अधिकतम शब्द 20 शब्दों की सीमा होने वाली है। तो आप देख सकते हैं कि आपको है पहला प्रश्न करना अनिवार्य होगा जो कि 20 अंक का होगा। तो प्रत्येक खंड से दो प्रश्न लेते हुए कुल 10 अति लघुरात्मक प्रश्न दिए जाएंगे। 10 है अति लघुरात्मक, मतलब आप 3 से 4 लाइन के अंदर कर सकें, ये 10 प्रश्न आने वाले हैं और प्रत्येक प्रश्न है 2 नंबर का होने वाला। खंड मतलब यूनिट है, आपकी जितनी भी यूनिट होती हैं लगभग स्टूडेंटों की है, पेपरों के अंदर है 5 यूनिट होती हैं और जितनी भी यूनिट होती है अलग अलग यूनिट होती हैं, तो उनमें आप देख सकते हैं।
और इसमें सेकंड लिखा है कि द्वितीय प्रश्न अनिवार्य होगा, ये कुल है बीस अंक का होने वाला है। और जो आपका सेकंड प्रश्न आने वाला है वो कुल बीस अंक का होने वाला है और प्रत्येक खंड से दो प्रश्न लेते हुए कुल दस प्रश्न दिए जाएंगे। प्रत्येक खंड से दो प्रश्न लिए जाएंगे, लेते हुए कुल दस प्रश्न दिए जाएंगे। परीक्षार्थी को कोई पाँच प्रश्न इसमें हल करने होंगे और प्रत्येक प्रश्न चार अंक का होगा। आपको मतलब है पाँच दस प्रश्न दिए जाएंगे, जो सेकंड प्रश्न होने वाला उसमें दस प्रश्न दिए जाएंगे अलग से, और आपको है उसमें पाँच करने हैं और प्रत्येक प्रश्न है वो चार अंक का होगा। जो भी दस आपको प्रश्न दिए जाएंगे उसमें आपको कोई भी पाँच कर लेने हैं और प्रत्येक चार का होगा, मतलब बीस नंबर का हो जाएगा। और इसकी अधिकतम है शब्द सीमा है वो पचास पचास होगी। आप पचास वर्डों के अंदर है लिख सकते हैं, मतलब हाफ पेज है या हाफ से थोड़ा कम है आप लिख सकते हैं। अब प्रत्येक तीसरा पॉइंट है कि प्रत्येक खंड से एक प्रश्न लेते हुए संपूर्ण पाठ्यक्रम से कुल छः छः निबंधात्मक प्रश्न दिए जाएंगे। परीक्षार्थी को इनमें से कोई तीन प्रश्न हल करने होंगे। इसमें लिखा है कि प्रत्येक खंड मतलब प्रत्येक यूनिट से एक प्रश्न लेते हुए सब जो भी आपका पेपर है, जो भी ऊपर देख सकते हैं, जो ये पेपर दिए गए हैं समाजशास्त्र, राजनीति विज्ञान, लोक प्रशासन और जो आपकी हिस्ट्री है, इसके अंदर प्रत्येक जो यूनिट है उसमें से एक निबंधात्मक प्रश्न लिए जाएंगे और टोटल पेपर के अंदर है छः निबंधात्मक प्रश्न आएंगे, जिसमें आपको तीन मतलब कहने का तीसरा प्रश्न आएगा जो निबंधात्मक का होगा और उसमें भी छः पार्ट दिए होंगे और जिसमें आपको तीन करने होंगे। और इसकी जो प्रत्येक प्रश्न है बीस अंक का होने वाला, मतलब तीन आपको करने हैं और एक बीस का होगा, तो कहने का मतलब साठ अंक है। तीसरा प्रश्न होने वाला है उसके अंदर है, तीसरा प्रश्न होने वाला है उसमें छः निबंधात्मक आएंगे। जो आपका फर्स्ट पेपर का जो संपूर्ण पाठ्यक्रम है, मतलब जो भी है आपकी जितनी भी यूनिट है, पांच यूनिट होती हैं, उसमें से कहीं से भी उठा लिया जाएगा और छः निबंधात्मक प्रश्न है जिसमें आपको तीन है वो हल करने हैं। मतलब है प्रत्येक प्रश्न है बीस अंक का होने वाला है, मतलब तीसरा प्रश्न है वो साठ नंबर का होने वाला है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा, Paper Pattern इस प्रकार का रहेगा। तो आप देख सकते हैं इन पेपरों का ये Paper Pattern रहने वाला है। जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं जिनके अंदर दो पेपर होते हैं उनका भी जो Paper Pattern है समान रहने वाला है। अब इसके अंदर जो भूगोल है, जियोग्राफी है, उसका थोड़ा अलग रहने वाला है। तो आप देख सकते हैं कि जो कला संकाय के हैं, आर्ट वाले स्टूडेंट हैं, उनके लिए प्रथम पेपर है भूगोल का, चाहे फर्स्ट ईयर हो, सेकंड ईयर हो, फाइनल ईयर हो, उनके लिए पिचहत्तर अंक का होता है। और द्वितीय जो प्रश्न पत्र रहेगा वो पिचहत्तर अंक का होगा और प्रायोगिक जो एग्जाम है, प्रैक्टिकल एग्जाम है, वो पचास नंबर की होने वाली है। और भूगोल का पेपर जो साइंस के स्टूडेंट है उनके लिए पचास अंक का होगा और द्वितीय पेपर वो भी पचास का, फर्स्ट और सेकंड पेपर पचास पचास नंबर के होंगे और जो आपका प्रैक्टिकल है वो भी पचास नंबर का होने वाला है। अब इसका जो Paper Pattern है किस प्रकार रहने वाला है, इसमें है कि।
प्रश्न पत्र के दो भाग होंगे, मतलब ए और ब, दो या ए या बी दो पार्ट होने वाले हैं। प्रथम भाग अनिवार्य होगा, पहला जो भाग है वो आपको करना अनिवार्य होगा। इस भाग में संपूर्ण पाठ्यक्रम से कुल दस लघुरात्मक प्रश्न दिए जाएंगे, दस प्रश्न दिए जाएंगे। विज्ञान संकाय में प्रत्येक प्रश्न एक अंक, कुल दस प्रश्न होंगे, मतलब दस नंबर के होंगे। मतलब जो साइंस का स्टूडेंट है जिसके ज्योग्राफी है और उस स्टूडेंट के फर्स्ट भाग के अंदर दस क्वेश्चन दिए जाएंगे और जो आर्ट का स्टूडेंट है जिसके अंदर है दस प्रश्न दिए जाएंगे, प्रत्येक प्रश्न है वो डेढ़ नंबर का होगा, मतलब पंद्रह नंबर का होने वाला है। अब द्वितीय भाग मतलब ए भाग, मतलब ए भाग और जो बी भाग या ब भाग है, द्वितीय भाग में प्रत्येक खंड से कम से कम एक अथवा अधिकतम दो प्रश्न लेते हुए, मतलब प्रत्येक यूनिट से एक या दो प्रश्न लेते हुए कुल आठ प्रश्न दिए जाएंगे। आठ मतलब प्रत्येक यूनिट से हैं दो क्वेश्चन लिए जाएंगे, मतलब टोटल आठ लिए जाएंगे, आठ प्रश्न लिए जाएंगे और परीक्षार्थी है उसको कुल चार प्रश्न हल करने होंगे। विज्ञान संकाय में प्रत्येक प्रश्न दस अंक का तथा कला संकाय में पंद्रह अंक का होगा। कहने का मतलब आपको चार चार प्रश्न हैं वो हल करने हैं विज्ञान संकाय के लिए, वो दस नंबर के होंगे और जो आठ वाले हैं उनके लिए, जो साइंस वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए सेकंड भाग में चार प्रश्न है, आठ में से चार करने हैं और वो दस नंबर की होंगी और जो आठ वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए जो चार प्रश्न है वो पंद्रह नंबर के होने वाले हैं। तो ये जियोग्राफी का Paper Pattern रहने वाला है फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर के लिए। अब आप आगे देख सकते हैं कि वनस्पति शास्त्र, प्राणी शास्त्र, रसायन शास्त्र और भौतिक शास्त्र, जिसके अंदर है कि जो आपका वनस्पति शास्त्र है मतलब है बॉटनी, बॉटनी का पेपर बायोलॉजी के अंदर है। आप देख सकते हैं कि इसके अंदर तीन पेपर होते हैं, फर्स्ट पेपर, सेकंड पेपर और थर्ड पेपर। तो फर्स्ट पेपर है वो तैंतीस नंबर का होगा, सेकंड पेपर भी तैंतीस का होगा और जो थर्ड पेपर होता है वो चौंतीस नंबर का होगा और प्रैक्टिकल है वो पचास नंबर का होगा। प्राणी शास्त्र मतलब जूलॉजी, जूलॉजी आपका फर्स्ट पेपर तैंतीस का होगा, सेकंड भी तैंतीस का होगा और फोर्थ पेपर वो चौंतीस नंबर का होगा और प्रैक्टिकल पचास नंबर का होने वाला। रसायन जो केमिस्ट्री है उसमें भी फर्स्ट सेकंड पेपर तैंतीस के होंगे और थर्ड पेपर चौंतीस का होगा और जो प्रैक्टिकल एग्जाम है वो पचास नंबर की होने वाली है। जो भौतिक शास्त्र है मतलब फिजिक्स आपकी है, फर्स्ट पेपर तैंतीस का होगा, सेकंड भी तैंतीस का और थर्ड पेपर चौंतीस नंबर का होगा और प्रैक्टिकल आपका पचास अंक का होने वाला है। अब इसका Paper Pattern है किस प्रकार का रहने वाला है वो आप और देख सकते हैं कि प्रश्न पत्र के दो भाग होंगे, वो ए और बी है भाग रहने वाला है। प्रथम भाग अनिवार्य होगा, पहला भाग आपको करना अनिवार्य है, मतलब ए और बी दिए होंगे या ए और बी दिए हुए होंगे, उसमें से आपको है पहला भाग करना अनिवार्य है। प्रथम भाग में नौ प्रश्न दिए जाएंगे, जो तैंतीस अंक वाले प्रश्न पत्र होंगे, मतलब है फर्स्ट और सेकंड पेपर है तैंतीस तैंतीस नंबर के हैं, उसमें प्रथम भाग में जो, जो पहला प्रश्न है उसमें नौ भाग दिए होंगे, नौ प्रश्न होंगे उसके अंदर, तथा दस प्रश्न हैं चौंतीस अंक वाले प्रश्न पत्र के लिए होंगे। जो थर्ड पेपर होता है उसमें आपको है दस प्रश्न दिए जाएंगे, प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा। जिसके अंदर है जो तैंतीस नंबर वाले आ गए पेपर आपके फर्स्ट और सेकंड पेपर हैं, उसमें नौ प्रश्न आएंगे फर्स्ट भाग के अंदर, तो वो नौ नंबर के होने वाले हैं। और चौंतीस वाला जो पेपर है थर्ड पेपर है, उसके अंदर दस प्रश्न होंगे जो कि दस नंबर के होंगे। और अधिकतम शब्द सीमा आपको बीस शब्दों की होगी, मतलब तीन चार या पाँच लाइन तक आप है इनका उत्तर दे सकते हैं। अब भाग दो में प्रत्येक खंड से, मतलब भाग ब या भाग बी के अंदर है, प्रत्येक खंड मतलब प्रत्येक यूनिट से कम से कम एक प्रश्न तथा अधिकतम दो प्रश्न लेते हुए कुल आठ प्रश्न दिए जाएंगे। मतलब प्रत्येक यूनिट से दो प्रश्न लेते हुए आठ, मतलब टोटल आठ प्रश्न दिए जाएंगे। और जो विद्यार्थी है, परीक्षार्थी है, उसको चार उसमें हल करने हैं और प्रत्येक छः नंबर का होने वाला है। मतलब आठ में से आपको चार हल करने हैं। सेकंड पार्ट के अंदर है या बी भाग या या बी भाग या ब भाग के अंदर है, आपको है चार प्रश्न हल करने हैं आठ में से और प्रत्येक है छः के छः नंबर का होने वाला है। अब इसके अंदर है जो गणित का है, जो मैथमेटिक्स का है Paper Pattern है, वो अलग होने वाला है। जो कला संकाय है, जो आर्ट वाले स्टूडेंट हैं, उनकी भी मैथ होती है, तो उनके लिए जो Paper Pattern है इस प्रकार रहने वाला है। फर्स्ट पेपर है तिरपन का और सेकंड पेपर भी तिरपन का। फर्स्ट और सेकंड पेपर है तिरपन नंबर का होगा और थर्ड पेपर है चौवन नंबर का। और प्रैक्टिकल एग्जाम है उनकी वो चालीस नंबर की होगी। और गणित का पेपर है और वो साइंस का स्टूडेंट है, उनके लिए फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर चालीस नंबर का है और थर्ड पेपर वो भी चालीस नंबर का है और प्रैक्टिकल एग्जाम है उनके लिए वो तीस नंबर की होने वाली है। अब इसका Paper Pattern इस प्रकार रहने वाला है कि प्रश्न पत्र के दो भाग होंगे। प्रथम भाग अनिवार्य होगा, इसमें भी ए या ब, ए या बी है, दो पार्ट दिए होंगे जिसमें आपको फर्स्ट है अनिवार्य रूप से करना होगा। प्रथम भाग में कुल चार प्रश्न दिए जाएंगे। पहला भाग है उसमें चार प्रश्न दिए जाएंगे। विज्ञान संकाय में प्रत्येक प्रश्न दो अंक का होगा। जो साइंस के स्टूडेंट हैं जो चार प्रश्न होंगे, चार प्रश्न है उसमें प्रत्येक प्रश्न है वो दो नंबर के होंगे, मतलब कहने के जो चार प्रश्न है वो आठ नंबर के होंगे का। तथा कला संकाय जो आर्ट के स्टूडेंट है प्रत्येक प्रश्न तीन नंबर का होगा, मतलब है चार प्रश्न है आर्ट वाले स्टूडेंटों के लिए वो बारह नंबर के होंगे। अधिकतम शब्द सीमा है आप है तीन चार या पाँच लाइन के अंदर है दे सकते हैं। मैथमेटिक्स के अंदर देख सकते हैं कि द्वितीय भाग में प्रत्येक खंड से कम से कम एक प्रश्न तथा अधिकतम दो प्रश्न लेंगे। खंड मतलब प्रत्येक यूनिट में से दो प्रश्न लिए जाएंगे और कुल आठ प्रश्न दिए जाएंगे। परीक्षार्थी को चार हल करने, आठ में से चार हल करने हैं। विज्ञान संकाय में प्रत्येक प्रश्न आठ अंक का है तथा कला संकाय में तीन प्रश्न दस नंबर का है। जो साइंस का स्टूडेंट है उसके लिए आठ अंक का होने वाले हैं चार प्रश्न, और जो जो आर्ट के स्टूडेंट है उनके लिए जो तीन प्रश्न है वो दस अंक के हैं तथा एक प्रश्न है ग्यारह अंक का होने वाला है। जो मैथमेटिक्स का प्रश्न पत्र थर्ड है उसमें दो प्रश्न दस अंक के तथा दो प्रश्न है ग्यारह अंक के होने वाले हैं। मतलब साइंस के स्टूडेंट के लिए दो प्रश्न है वो दस अंक के होंगे और जो दो प्रश्न है आर्ट के स्टूडेंट के लिए ग्यारह अंक के होने वाले हैं। अगला पेपर है भूगर्भ शास्त्र जियोलॉजी, इसका Paper Pattern है इस प्रकार रहने वाला है। पहला पेपर और जो सेकंड पेपर है पचास पचास नंबर के आएंगे। प्रैक्टिकल है वो आपका पचास नंबर का होने वाला है। और इसका जो Paper Pattern है इस प्रकार रहने वाला है। प्रश्न पत्र के दो भाग होंगे, ए और ब। प्रथम भाग अनिवार्य है, आपको पहला भाग है वो करना अनिवार्य है। बीस अंक का होने वाला है, जिसमें संपूर्ण पाठ्यक्रम है। जो आपके दो पेपर होंगे उसका फर्स्ट पेपर का जितना भी पाठ्यक्रम है उसमें से दस प्रश्न आएंगे जो कि बीस नंबर के होंगे और प्रत्येक प्रश्न है दो नंबर का होने वाला है। और इसकी जो अधिकतम है आप है शब्द सीमा है वो बीस होगी। शब्द सीमा है वो बीस होने वाली है, मतलब तीन चार पाँच लाइन तक आप आंसर दे सकते हैं। और जो सेकंड पार्ट है मतलब बी बोल सकते हैं या बी बोल सकते हैं, द्वितीय भाग में प्रत्येक खंड से दो प्रश्न लेते हुए, कहने का मतलब प्रत्येक यूनिट से दो प्रश्न आएंगे। कुल प्रश्न आठ दिए जाएंगे परीक्षार्थियों को, चार उसमें हल करने हैं और प्रत्येक प्रश्न है सात पॉइंट पाँच अंक का होने वाला है। तो ये आपका Main Exam 2023 का है Paper Pattern रहने वाला है। जिन स्टूडेंटों के दो पेपर हैं, जैसे कि आपका हिंदी का हिंदी साहित्य में भी है, हिंदी साहित्य में भी दो दो पेपर होते हैं, तो उनका भी यही पैटर्न है, Paper Pattern रहने वाला है। तो मैंने आपको फर्स्ट ईयर, 2nd year और फाइनल ईयर है उन सभी के बताया है। Sekhawati University ने पार्ट प्रथम है ऐसा लिख कर नोटिस जारी किया, लेकिन ये फर्स्ट ईयर, 2nd year और फाइनल ईयर सभी के लिए समझने के लिए है। तो आप समझ सकते हैं कि आपका Paper Pattern है इस प्रकार रहने वाला है, आप इस प्रकार हल कर सकते हैं। तो Sekhawati University ने जो एग्जाम 2023 है उसका Paper Pattern है वो जारी कर दिया है। तो आप इस प्रकार से है पेपर की तैयारी कर सकते हैं और आप अभी से ही अपनी एग्ज़ाम की तैयारी में जुड़ जाएं, क्योंकि अब Sekhawati University की फॉर्म है जनवरी लास्ट फरवरी के मिड तक आपके फॉर्म स्टार्ट होने की पूरी पूरी संभावना है। और उसके बाद आपकी एग्ज़ाम है अप्रैल के अंदर है, संभावित है कि अप्रैल में आपकी एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगी। तो अभी है आप तैयारी के अंदर है जुड़ जाए। जितने भी स्टूडेंट है वीडियो को देख रहे हैं वो वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि Sekhawati University की जितनी भी अपडेट होती है आपको इसी चैनल पर मिलती हैं। तो सभी दोस्त है एक बार वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि थोड़ा सपोर्ट करेंगे जिससे कि हमें भी मोटिव होंगे ताकि आपको जानकारी है डिटेल में और दे सकें और अच्छे से समझा सकें। और आपको ये जो जानकारी दी है वो समझ में आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जितने भी फ्रेंड हैं जिनको समझ में नहीं आया है कुछ भी पार्ट तो वो पूछ सकते हैं। और Sekhawati University का जो Paper Pattern है इस प्रकार का रहने वाला है, सभी स्टूडेंट इसे समझ सकते हैं। सभी के लिए ये ओनली फर्स्ट ईयर के लिए ही नहीं है, फर्स्ट ईयर, 2nd year और फाइनल ईयर के लिए है। और जो Main Exam 2023 है उससे संबंधित आपको है इसी चैनल पर अपडेट है वो मिलती रहेंगी। जैसे यूनिवर्सिटी अपडेट देती है आपको सबसे पहले जानकारी मिलेगी, डिटेल के साथ मिलेगी और ऑथेंटिक जानकारी आपको यहाँ पर मिलेगी। तो सभी दोस्त है एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you, धन्यवाद।